हेलो बच्चो आज हम सीखते हैं ABCD तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो फिर A, B, C, D, E, F, G, H, I, G, K, L, M, N, O, P, Q, R, F, G, U, V, W, X, Y, Z तो अब हम इसमें एक एक करके डालते हैं तो यहां पे सबसे पहले A आया है A for Apple तो चलिए हम डूलते हैं कहां है हमारा Apple तो कहां है कहां है अब यह तो नहीं है यह देखो यह आगया है A for Apple जो की लाजरम का होता है तो चलो अब हम इसको इसमें डालते हैं तो बोलो बच्चो A for Apple अब A के बाद क्या आता है B, B यानी बाल, B for ball तो चलो ढूलते हैं जल्डी जल्डी No तो यहां देखिए यह रहा B जो की ग्रीन कलर का है Yes तो B for ball अब हम C को ढूलते हैं तो C for cat होता है और C for car होता है तो C का माँ है जो की ब्लू कलर का है तो यहां पे C for car अब आ गया है D D यानी डॉक तो यह तो यही पर रहा है तो चलो इसको हम फटा-फटा टालते हैं जो की ब्लूक अब D के बाद E आ गया है हमारा तो E for क्या होता है बच्चो elephant तो चलो ढूनते हैं हम elephant को तो यह आ गया है देखिए E for elephant तो चलो इसको डालते हैं अब E के बाद आता है F So F यानी फिश भी होता है और F मतलब frog भी होता है तो इस letter में F कहा है बताओ मुझे यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ देखिए मिल गया हमारा F frog और F यानी फिश अब F के बाद G आता है G जी फॉर जिराफ तो हम ढूनते हैं यह देखिए मिल गया हमारा G जी फॉर जिराफ तो चलो इसको हम इसमें डालते हैं अब आ गया है H जी के बाद बच्चो एच आता है तो एच यानी हॉर्स चोकी देखिए यह पिंग कलर का है हॉर्स अब यहाँ पे आ गया है आई आई यहाँ पे ग्रीन कलर का है तो हम इसको अब डालते हैं आई फॉर यानी आईस क्रीम अब आई के बाद क्या आता है बच्चो J, J, फॉर जोकर तो चलो जल्दी जल्दी हम ढूनते हैं ओ, मिल गया है, यह तो J, फॉर जोकर है तो इसे भी डालते हैं अब J के बाद कौन से लेटर आता है K, K फॉर यानी किं तो यहाँ पे हमें K कहां मिलेगा तो यहाँ देखिए के यहाँ पे परपल कलर का है अब यहाँ पे आ गया है L L यानि लोयन तो हम अब इसमें पहले L को ढूनते है तो L यहाँ पे N के बगल में है तो L पॉर यानि लोयन तो यहाँ पे यह ग्रीन कलर का है अब L के बाद यहाँ पे आता है M M for मतलब monkey और M से mango भी होता है तो देखते हैं इन लेटर में M कहा है तो यह रहा फ़स्ट में ही तो यहाँ पे यह pink कलर का है तो चलिए डाल देते हैं हम M for monkey अब यहाँ पे M की बारी आई है तो N for nest होता है तो यहाँ पे यह यलो और ओरेंज कलर में है N for nest चो इसमें डाल देते हैं हम अब यहाँ पे M later के बाद O आता है O मतलब orange O for orange तो O को इस block में डाल देते हैं अब आया P की बारी तो P for parrot होता है P for parrot तो इस block में इसको डालते हैं हम यह यहाँ पर green कलर का है P के बाद यहाँ पे अगला letter कौन सा आता है बच्चो Q Q for queen तो Q यहाँ पे ही मिल गया दूसरे नमबर पे था तो यहाँ पे Q for queen होता है अब यहाँ पे आती है R की बारी R for rabbit होता है तो यह पर-पर कलर का है तो R for rabbit है तो इसमें इसे डाल देते हैं अब अगले letter की बारी है R के बाद S S for sun तो इसमें sun कहाँ है यह मिल गया S S for क्या होता है बच्चो sun तो अब अगले letter की बारी है T तो Q, R, S, T तो T for tiger तो देखिए पाँच्वे नमबर पे है tiger तो T मिल गया तो T for tiger अब umbrella आता है U मतलब तो U for umbrella T के बाद U आता है U for umbrella अब यहाँ पे हमें U के बाद V देखना है तो O, P, Q, R, S, T, U उसके बाद V V for ran तो V यहाँ पर यह है तो V for ran होता है तो चलो डालते हैं हम इसमें अब V के बाद डालते हैं अब यहाँ पे W आ गया है W यानि watch W for watch होता है यह हमने इसमें डाल दिया है अब आ गया है अगले लेटर की बारी जो की X है तो X यानि X नस्ट्री तो यहाँ पे Z की उपर है Y तो चलो इसको भी हम इसमें डालते हैं तो यहाँ पे Y for क्या होता है बच्चो याँ अब य की बाद है Z लेटर की जो की अखरी है तो Z for zebra तो हम इसको टालते हैं तो A, B, C, D, E, F, G H, I, G, K, L, M, N, O, P Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z तो बच्चो और वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करिये हमारी चैनल को बाई